प्रदेश में होने वाले उपचुनाव को मात्र तीन दिन शेष रह गए हैं। सभी राजनीतिक पार्टियाँ जोर शोर से प्रचार में जुटी हुई हैं। इसी कड़ी में भाजपा प्रदेश अध्यक्ष राजीव बिंदल देहरा विधानसभा क्षेत्र में पार्टी हक में चुनाव प्रचार करने पहुँचे। जनसभा को संबोधित करते हुए बिंदल ने कहा कि मुख्यमंत्री हजारों नौकरियाँ देने की बात कहकर प्रदेश की जनता को सफेद झूठ परोस रहे हैं। उन्होंने कहा कि तीस हजार करोड़ का कर्ज ले चुकी प्रदेश सरकार नौ हजार करोड़ का कर्ज और लेने जा रही है। बावजूद इसके प्रदेश में विकास कार्य ठप पड़े हैं। उन्होंने कहा कि प्रदेश की कांग्रेस सरकार ने देहरा की जनता को भ्रमजाल में बांधने के लिए एड़ी चोटी का जोर लगा दिया है। जनता को डरा धमकाकर वोट मांगे जा रहे हैं। इस दौरान बिंदल ने तीन विधानसभा सीटों पर भाजपा की जीत का दावा करते हुए कहा कि देहरा की जनता ने भाजपा को समर्थन देने का मन बना लिया है और के एल ठाकुर एक बार फिर देहरा का प्रतिनिधित्व करने के लिए बिल्कुल तैयार हैं।
प्रदेश के तीन उपचुनावों में मुख्यमंत्री सुखविंदर सिंह सुक्खू जी और कांग्रेस पार्टी के नेता आज तक यह नहीं बता पाए हैं कि वे क्या विकास कार्य कराएँगे या फिर कौन से काम उन्होंने 18 महीने के अंदर हिमाचल प्रदेश के लोगों के लिए किए हैं। तीस हजार करोड़ रुपए का कर्ज लेकर के और नौ हजार रुपए का करोड़ रुपए का कर्ज लेने की तैयारी, परंतु केवल और केवल अपने मित्रों की भलाई के लिए।